हलो मैं हूँ रिखायादव और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई आजकल के लाइफस्टाइल के कारण हम कब अचाहे बिमारियों के शिकार हो जाते हैं इसका हमें पता ही नहीं चलता इन में से एक बिमारी है ब्लड प्रेशर की जी हां आजकल शायद ही ऐसा कोई हो जिसे ब्लड प्रेशर की समस्या ना हो और इसे छुटकारा पाने के लिए वो हर दिन दवाया ना खाता हो इसलिए आज हम कुछ ऐसे खाने की चीजे बता रहे हैं जिसके सेवन से आप अपने ब्लड प्रेशर पर कंट्रोल पा सकते हैं अगर आप लंबे समय से ब्लड प्रेशर के शिकार है तो तर्बूज का फल आपके लिए काफी फाइदे मंद हो सकता है तर्बूज में होने वाले अरजीनी ने हमारे ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करता है या ब्लड क्लॉटिंग को भी कम करता है जिससे हाइपरटेंशन और ब्लड प्रेशर भी कम हो जाता है नारियल के पानी के जादोई गुणों के बारे में तो हम सभी जानते हैं या फल किसी दूसरे फल या ड्रिंक से काफी जादा फाइदेमंद होता है इसमें पोटाशियम, सोडियम, विटामिन सी, कैल्शियम जैसे कई पोशक तक उपाय जाते हैं जो इसे सबसे अलग करते हैं पोटाशियम की अच्छी मात्रा होने के कारण या असानी से ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है अंगूर में पोटाशियम के अच्छे गुण होते हैं जो की ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करते हैं अंगूर का सेवन करने से हमारे शरीर के ब्लड बेसल्स को अराम मिलता है जिसे ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है केले में पोटाशियम के साथ साथ कई पोशक ततो जैसे विटामिन B6, विटामिन C और मैगनेशियम के गुण होते हैं जो हमारे शरीर में BP कंट्रोल करने में मदद करते हैं प्याज में एडोनोसाइन होता है जो हमारे शरीर में ब्लड प्रेशर को नियंतरित करने में मदद करता है। प्याज का सेवन करने से आपको कई और भी फायदे होते हैं। आप चाहें तो प्याज को सलाद के रूप में या फिल डेर चमच प्याज के रस में शहद की कुछ बूंदे मिला कर भी लिये सकते हैं। इसका सेवन करने से बीपी कंट्रोल रहता है। आप इसका सेवन कम से कम दो सब्ता तक जरूर करें। प्याज के अलावा लहसुन भी बीपी कंट्रोल करने में सहायक होता है। रोजाना दो लहसुन की कलियों का सेवन करने से नाकेवल ब्लड प्रेशर नियंत्रित रहता है बलकि ये कॉलेस्ट्रॉल के स्तर को भी नियंत्रित करने में मदद करता है। ये रक्त के प्रवा को भी बढ़ावा देता है। अगर आप लहसुन के सेवन से अपना ब्लड प्रेशर कंट्रोल करना चाहते हैं तो आप इनका सेवन कच्चा ही करें। इसके अलावा आप चाहे तो लहसुन का जूस बना कर भी पी सकते हैं। धमिनी पटिका यानि कि आर्टरी प्लाक हाइपरटेंशन के पीछे का अहम कारण होती है जो हमारे हिर्दय की मदद तेजी से ब्लड पंप करने में करता है। फुदीने के पत्ते का सेवन करने से आप धमिनी पटिका को हटा सकते हैं ताकि आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल म रहे। विटामिन सी बीपी के मरीजों के लिए काफी अच्छा होता है। नेमु में विटामिन सी के सुरोथ होते हैं जो हाइपरटेंशन को नियंत्रित कर ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करते हैं। अजवाइन में मैगनेशियम, पोटाशियम और फाइबर होता है ज असानी से अपने ब्लड प्रेशर पर कंट्रोल पा सकते हैं लेकिन इन में से किसी भी चीज से आपको अलर्जी हो तो उसे बगएर अपने डॉक्टर के सला के नाले। उमीद है आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई होगी ऐसे ही जानकारियों के लिए जुड़े रहे बोल्ड सकाई के साथ और हमें लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए।